दोस्तों नमस्कार जय आर्सियों जैसा कि आप सब लोगों को पता है कि आज 25 को सुबह 9 बुदें एक मिटिंग के दोरान ये बताया गया कि मार्करिंग जो प्लान है आर्सियों का वो अपडेट हुआ है और इसे फिल्ड में बहुत सारे उस्सा है जोस से भरा हुआ पुरा है और हर व्यक्तिक के अंदर एक असीन संभावना ही पैदा हुई है जिससे वह बहुत बड़ा इस बिजनेस में कुछ कर जाए दोस्तों आज इस वीडियो के बनाने की पिछे ताथ पर यही है कि हम जो नया अप्डेट प्लान है उसके कुछ बारिक बिल्ड़ों को समझ ल हो हम फड़ से वीडियो खौल के रूब इसके कंफिजन निकाल ले अभी लगाता हम वीडियो अफडेट होंगे लेकिन कंपनी की तरफ से भी जब पीडियो आएगा और जब यह वेबसाइट में आएगा तो हर चीज क्लियर हो जाएगी लेकिन मोटा मोटी क्योंकि अब ihr universum अबके रोचे से समझ यानि जो लोग पसेज रेगुलर करते हैं उनके अंदर क्या परिवर्ण आया है दूसरे भाग में रोविल्टी वाले वालडे वाली वाले ओर टेक्निकल वालों में क्या-क्या परिवर्ण आया और लग वीडियो लेंगे अच्छे दिन आ गये हैं क्योंकि अब उसे रेगुलर पर्चेज करने से इतने सारे बेनिफिट दिये जाएंगे इसे वह समझ भी नहीं सकता सबसे पहले हम समझते हैं कि वह गैप्टी जो इसमें बिजनिस में जोईन तो होता है लेकिन उसका लक्ष इस बिजनिस में करियर बनाना नहीं है इससे बहुत बड़ा पैसा बनाना नहीं है आर्सिम के पड़क उसे केवल समझ में आए है और वह रेगुलर पर्चेजिंग करता है लेकिन वह रेगुलर क्यों पर्चेजिंग नहीं कर रहा क्योंकि वह एकोनोमिकल कहीं पर जुडावानी है तो कभी वह प और डबल नाइन तक कितने भी पर्चेजिंग करें जैसे एक मेने में आप एक हजार की एक मेने में आप 500 रुपे की पर्चेजिंग करते हैं तो 3,800 की पर्चेजिंग करने के बाद टोटल आपकी पर्चेजिंग 3,800 का 12% पीवी का डीपी पर्ड़क आपको मिल जाएगा जी हां अगर इसको फीगर्स में बात करें तो सीड़ी सीड़ी है 456 456 रुपे डीपी का पर्ड़क आपको आप 5-6 मेने बाद फ्री में मिल जाएगा यानि उस व्यक्ति के लिए सोने पे सुवागा होने वाला है जो आज भी क्यों पर्चेजिंग करता है जिसका बिजनिस में कोई बहुत बड़ा ध्यान नहीं है जिसके बिजनिस में कमिशन ड्रोप नहीं होनी चाहिए जी हाँ अगर 6 मेने कितनी भी पर्चेजिंग करें वो चलेगा लेकिन 6 मेने रेगुलर पर्चेजिंग होनी चाहिए अगर बीच में किसी भी मेने आपने पर्चेजिंग छोड़ी तो आपकी क्लब की सुरुआत आपके इस कंसिस्टेंसी की सु वापस शुरू से होगी और consistency में लिए वापस उसको उसी मेने से सुरुवात करने पड़ेगी यानि बीच में ब्रेक नहीं जाना दूसरा पहले कई बार consistency में ऐसा है कि कौन से पड़क लेने पड़ेंगे तो मैं आपको यहाँ पर clear कर देना जो लोग minimum अगर purchasing की बात करें तो 1500 PB से ज़्यादा करते हैं और दूसरे वो लोग जो 5000 PB से ज़्यादा करते हैं 1500 PB से ज़्यादा करने वाले प्रतेक व्यक्ति को 5000 PB से ज़्यादा करने वाले प्रतेक व्यक्ति को और 5000 PB से ज़्यादा करने वाले प्रतेक व्यक्ति को जो भी माल वो ले रहा है अगर continue ड़ेड़ हजार शह मेने तक continue थाईजार शह मेने तक वो लेता है तो उसे जी हां साथवे मेने जो भी पुड़क वो पर्मत ले रहा है उसके minimum average से उसे पूरा का पूरा डीपी का पुड़क साथवे मेने फ्री मिल जाएगा एक्जाम्प्ल के लिए एए जैनार का चहले तक लेता है तो साथवे मेने डेड़ जार डीपी पुड़क अगर चहले लगाता गह हिम condition 3 लेकिन अगर कंद लियात तो कउन्यों को गाल में ने यो घृतten rarely ने ले रहें पर में आप purchasing की है उसका 12 person आपको मिल जाएगा जसे बहुत बारी किसे ध्यान देने की ज़रत आप बात आये कि इस से जदा लोग गया है उनके साथ क्या होगा जो लोग इस उसे पेसों की जुरत होती है क्योंकि वो फिल्ड में जाता है तो यहां पर उससे ज़्यादा करने वाले सब लोगों को केस के बेनिफिट मिले हैं यानि एक्जांपल 10,000 से ज़्यादा हर मेने आप रिटेलिंग करते हैं 6 मेने तक तो 6 मेने बाद टोटल 60,000 की रिटेलिंग अगर आपकी हो जाती है तो आपको 3,000 एक्स्ट्रा केस बोनस मिलता है अगर 25,000 शे मिने तक यानि टोटल 6 मेने में डेट लाग की हो जाती है तो यहां पर साड़े 12,000 रुप आपको केस बोनस मिलता है और तीसरा यदि आप 50,000 पर मन यानि टोटल 3,000,000 की पर्चेजिंग 6 मेने में कर देते हैं तो यहां पर 30,000 केस बोनस मिलता है आपके मन में प्रशना रहा होगा प्रशनी यह होगा कि कोई आदमी अगर एक लाग की पर्चेजिंग करता है तो क्या होगा तो सिंपल है 50,000 की गुना लुपे उसे 30,000 का बेनिफिट मिले तो 30,000 अगर एक लाग की पर्चेजिंग 6 मेने तक यानि 6 लाग कर रहा है तो 60,000 अगर 2 लाग की पर्चेजिंग पर्णमन यानि 12 लाग तो वहाँ पर एक लाग बीस जार रुपे उसको केस बिवार्ड मिल जाएगा यानि इसकी कोई लिमिटेशन नहीं है अगर आप ज़ सबसे जादा आकरशन वाली बात जो मुझे लगती है वो यह है एक पर्चेज कलब बनाया गया की चावड़ा जी के दुवारा और पर्चेज कलब का फाइदा यह है कि पर्चेज कलब में एक बार अगर आप सामिल हो गया जैसे एक आदमी कोई आदमी 1,500 की का माल ले चुका होगा और 35 लेते ही उसे पर्चेज कलब के बेरिफिट नजार आने लगेंगे क्योंकि पर्चेज कलब 50,000 पर चालो होने वाला है 50,000 पर एक बार लाइक में एक बार 50,000 तक पहुंच रहा है और 50,000 तक पहुंच गए उसके बाद आप जो भी पर्चेजिं पर आपको अलग से केस बोनस मिलेगा ची हां केस बोनस उसके ओपर मिलने वाला है लेकिन उसका मेक्जिमम केप जो है वो 500 रुपे का है और पर्चेजिंग का एक मेने में पर्चेजिंग का मेक्जिमम के भी 5000 रुपे का है यानि अगर आप एक मेने में 10,000 की नहीं करासकते तो 10 मेने से पहले आप उस क्लम में सामिल ले उपाएंगे लेकिन 10 मेने के बाद 加व अगर कम्लम सामल हो गये तो उसके बाद आपको जो भी अगले मैने से यर्म जी जीतनी भी प्रचेज़िंग करेंगे लिभ का मैक rejo म मिलमेर पाँजBE 940 वागय यानि सो रुपे से पांच जार तक कि कितनी भी परचेजिंग आप करेंगे तो आपको उसका 10% extra bonus case bonus आपको मिलने वाला 10% extra यानि अगर इसके benefit की बात करें तो यह घजब के benefit है और temporary benefit की बात करें तो मज़े की बात है अगर आप थोड़ी सी calculation लगाएं, तो simple सी बात है, consensus sense में जैसे example 5000 के आपने regular purchasing की, तो 5000 की regular purchasing करने की वज़े से आपको 5000 का free product मिल गया, लेकिन 5000 में आपने 1500 का keystone का लिया है, 1500 का gamma original का लिया है, और 2000 का due to charge का लिया है, तो मज़े की बात यह है, कि जितने product आपको आर्शिम ने दिये हैं, उतने ही पुड़क आप product partner से मिल गए, यानि यापर double धमाका हो जाता है, अगर इस purchasing की घनित को आपने समझ लिया, और अपनी टीम में केवल purchasing जर को continuous purchase करने के लिए बायर कर दिया, यानि जब आप सुरुवात में प्लान बताएं, तब आपको प्लान का सीधा सा फंडा यह बताना है, कि सर यहाँ पर purchasing करने से income आती है, और आपकी टीम में अगर regular purchase करने वाले आदमी हो गए, तो आपका career बन सकता है इस business में, अब purchasing करने वाले, purchasing क्यों करेंगे, क्योंकि उनके पास इत्रा benefit है, और अगर आपकी टीम के सारे लोग regular purchase करने लग गए, तो आपका vital, royalty और technical पर जाएंगे, मज़ा आने वाला है, अगले ही वीडियो में हम जो बहुत जल्दी जारी करेंगे, अगले वीडियो में हम जानेंगे, vital level वालों को किस किस तर के फायदे हुए है, उसके बाद royalty वालों को क्या फायदे हुए है, फिर technical वालों को क्या फायदे है, यह सारे वीडियो में तुरंट आपके पास लेक्या हुआँगा एक दो दिन में, आप उसके लिए बने रहिए, मुकेश कोठारी के यूट्यूब चुनल पर बहुत बहुत धन्यवाद, चैनल को आपको अगर सब्सक्राइब नहीं किया, तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि बहुत सारे महत पुर्ण वीडियो हम इसके अदर लेकर आने वाले हैं, आपको इदर उदर फॉर्वर्ट,